हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं Amit Kumar Sihanta IAS के यूट्यूब चैनल से फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। मैं आप लोगों को इस चैनल से Geography, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी तथा डिजास्टर एवं डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं उन पर डिस्कशन करूंगा, उनसे संबंधित जो क्लासेस हैं वो लूँगा। Sihanta IAS ने आप लोगों को ध्यान में रखते हुए एक नई श्रृंखला की शुरुआत की है। अमूमन तौर पर जब बच्चे तैयारी करते हैं, वो अपने शुरुआती चरण में होते हैं, तो उनके सामने एक बड़ी समस्या ये आती है किसी भी विषय को पढ़ते हुए या कोई मैगज़ीन या कोई न्यूज़ को देखते हुए कि उस विषय के दौरान जो मुश्किल शब्द होते हैं उनको ना समझने के कारण एक पूरे विषय का जो कॉन्सेप्ट है या जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं उसको समझने में एक बड़े बैरियर के रूप में ये चीज़ें काम करती हैं। यदि कोई टर्म, कोई शब्द आपका क्लियर नहीं है, इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए Sihanta IAS ने डिक्शनरी नाम से एक नई श्रृंखला की शुरुआत की है। समय-समय पर विषयों से संबंधित जो टर्म है इस श्रृंखला के दौरान हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, Geography, एनवायरनमेंट और डिजास्टर से रिलेटेड जो शब्द हैं मैं उनको आपके सामने पेश करूंगा। यहाँ पर हमारा मुख्य उद्देश्य जो है इस श्रृंखला का वो यही है कि जो शब्द हैं उनको हम अच्छे से समझ लें, उनकी परिभाषा क्या होनी चाहिए, उनका अर्थ क्या होना चाहिए और किस रूप में एक आंसर लिखने के दौरान वो लिखे जाने चाहिए। हमारा फोकस मुख्य तौर पर उसी बात पर होगा। उसका जो पूरा कॉन्सेप्ट है, जब आगे हमारी क्लासेस चलेंगी वहाँ पर हम पूरी उसकी जो मैकेनिज्म है, पूरी जो यांत्रिकी है या जो पूरी उसकी प्रक्रिया है, वहाँ पर हम उसको समझेंगे। यहाँ पर हमारा मुख्य उद्देश्य केवल और केवल किसी भी शब्द को परिभाषित करना और उससे रिलेटेड जितना ज़रूरी है उतना थोड़ा सा उसके बारे में समझ लेना होगा। अब यहाँ पर सवाल सबसे पहले यही उठता है कि इस श्रृंखला को पढ़ने के दौरान या जब आप इस श्रृंखला से कुछ सीखते चलेंगे तो इसकी जो महत्ता है, इसकी जो उपयोगिता है, इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो क्या है, एक एक चीज़ों को हम अलग अलग करके आराम से समझते हुए चलेंगे। सबसे पहले तो सवाल यही है कि इस श्रृंखला का, शब्दकोश नामक जो श्रृंखला है, इसका उद्देश्य क्या है, हम इसको क्यों पढ़ें। तो सबसे पहली बात यही है, जब हम कोई भी करंट इशू पढ़ रहे हैं, कोई भी मैगजीन हम पढ़ रहे हैं या कोई कंटेम्प्रेरी इशू या ट्रेडिशनली रूप से हम अपने विषय को पढ़ रहे हैं, उस दौरान जो चीज़ें समझ में नहीं आती है या जो चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं शब्द के चलते, उन शब्द को समझने के लिए इस श्रृंखला की उपयोगिता काफ़ी बढ़ जाती है। तो इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि जो भी आप चीज़ें समझना चाह रहे हैं, पढ़ रहे हैं या आगे जो क्लासेस हमारी चलेंगी उसमें एक अच्छे से आपका फ्लो बन जाए, उसके लिए जो इम्पोर्टेंट शब्द हैं सिविल सर्विसेज को ध्यान में रखते हुए उनको हम यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। दूसरा जो कंपोनेंट है इसका कि इससे हम लोगों को क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, क्या-क्या इसका लाभ हमें इस श्रृंखला का मिलेगा। तो सबसे पहली बात तो यही है कि जब आप कोई भी विषय पढ़ रहे होंगे तो यदि आपके शब्द क्लियर हैं, वहाँ पर समझ आपकी साफ है, तो आप पूरी क्लास को अच्छे से समझते हुए चलेंगे। दूसरा, जब भी आप अपना विषय पढ़ रहे हैं या कोई करंट चीज़ें आप समझने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पे इसकी उपयोगिता आपको नज़र आएगी। और तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा इसका लाभ है, जब मेंस के स्तर पर आप आंसर लिखते हैं तो वहाँ पर जब आंसर की शुरुआत होती है, यानी कि आंसर की भूमिका बनाने के दौरान भी जो शब्द आपके क्वेश्चन में दिए गए हैं वो डायरेक्ट रूप में भी वो दिए जा सकते हैं, इनडायरेक्ट रूप में भी दिए जा सकते हैं। यदि वहाँ से आप अपने आंसर की शुरुआत करेंगे, वहाँ पर इसकी उपयोगिता और ज़्यादा बढ़ जाती है। एक छोटे से एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं। यदि 2018 के यूपीएससी के जीएस के फर्स्ट पेपर की मैं बात करूं, वहां पर एक क्वेश्चन पूछा गया कि मेंटल प्लूम, को परिभाषित कीजिए, यानी मेंटल प्लूम से आप क्या समझते हैं, इसका क्या अर्थ है। और प्लेट विवर्तनिकी यानी कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी से जोड़कर यह क्वेश्चन पूछ दिया गया। यदि आपका मेंटल प्लूम नामक जो शब्द है वो क्लियर है तो आप परिभाषा के तौर पर या लिखने के स्तर पर यह कैसे लिखा जाना चाहिए, आप एक अच्छी कंडीशन में आ जाएंगे। वहीं यदि मैं इनडायरेक्ट रूप में भी बात करूं, अप्रत्यक्ष रूप से जहां जहां जरूरी है, जहां शब्दों को परिभाषित करना अनिवार्य है, उसको भी एक एग्जाम्पल के दौरान हम समझते हैं। वहीं 2018 में एक क्वेश्चन पूछा कि सामुद्रिक पारिस्थितिकी में डेड जोन्स यानी कि मृत क्षेत्र जो हैं, डेड जोन्स, डेड जोन्स के विस्तार के परिणामों पर चर्चा कीजिए। यानी कि डेड जोन्स जो बढ़ते जा रहे हैं, जो इनका विस्तार हो रहा है, जो इनका एक्सपेंशन हो रहा है, उसके इफेक्ट क्या हैं या उसके प्रभाव क्या हैं। तो अब इस आंसर की जब आप शुरुआत करेंगे, क्वेश्चन में उसने ये नहीं पूछा है कि डेड जोन्स को परिभाषित कीजिए, लेकिन ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आपकी एक ड्यूटी बनती है कि सबसे पहले आप डेड जोन्स को परिभाषित करें। तो मेरा कहना यही है, जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ शायद आप लोग समझ गए होंगे। डायरेक्ट रूप में भी वो कोई शब्द को पूछ सकता है, इनडायरेक्ट रूप में भी यदि वो नहीं पूछता है तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उस शब्द को सबसे पहले परिभाषित करें और किस रूप में वो लिखा जाना चाहिए उसको हम यहाँ पर समझते हुए चलेंगे। तीसरा और एक मुख्य कंपोनेंट है कि इसके पढ़ने की प्रक्रिया, इसका मेथड क्या होना चाहिए। शब्दावली को पढ़ने के दो मेथड हैं, या तो आप अल्फ़ाबेट के रूप में आप पढ़ते चलें ए बी सी के नाम से। दूसरा मेथड है जो सिविल सर्विसेज के अंतर्गत टॉपिक्स दिए गए हैं उनमें एक लिंक्ड है, आपस में वो अंतर संबंधित है, वैज्ञानिक तरीके से आप उस तरीके से पढ़ते चलें। मेरा जो मानना है कि एक अध्ययन का करने का एक अच्छा तरीका अल्फ़ाबेटिकल नहीं बल्कि जो वैज्ञानिक तरीका है, जो सिविल सर्विसेज की डिमांड है, उसी आधार पर चैप्टर वाइज हम जो भी शब्द महत्वपूर्ण है उनको लेते हुए चलेंगे, क्योंकि उनमें एक आपको नज़र आएगा कि उनमें एक इंटरलिंकेज है और सभी चीज़ें आपस में इंटरेक्शन करती हैं, उसी आधार पर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये एक इंट्रोडक्शन था हमारी इस नई श्रृंखला का।
यहीं पर हम अपनी आज की जो क्लास है इसको रोकते हैं। इसी दौरान यदि आप लोगों के सामने कोई ऐसा शब्द आ जाता है जिसको आप चाहते हैं कि समझना ज़रूरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और जहां उसका सही स्थान होगा, सही समय होगा, वहां पर हम उसको एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। तो चलिए, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।